हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है एक और नए शानदार वीडियो में। बात करने वाले हैं Haryana Police Constable 6000 पदों पर जो भर्ती निकाली गई है उसके लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप एक फॉर्म भर के आपको हम जो है बताएंगे सभी गाइडलाइंस के साथ। सबसे पहले आपको बता दें फ्रेंड्स, यह बारहवीं पास भर्ती है। फॉर्म भरने के लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं देना होगा। सबसे पहले आपको जो इसमें पीटी पीएसटी होगा, यानी सबसे पहले आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, फिर आपका रिटन एग्जाम होगा और आपका सिलेक्शन होगा। लेकिन यहाँ पे सब कोई फॉर्म नहीं भर सकता है। ध्यान देने वाली बात यही है इसमें सब कोई फॉर्म नहीं भर सकता है। इसमें वही लोग फॉर्म भर सकता है जो सीटी क्वालिफाई कैंडिडेट्स है। जी हाँ दोस्तों, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है हरियाणा में। अगर आप कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट क्वालिफाई हैं तो ही आप इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। भले आप किसी भी राज्य से आते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन आपके पास सीटी रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए, सीटी आप क्वालिफाइड होने चाहिए। इससे पहले जो है सीटी एग्जाम हुआ था 2023 में, हरियाणा के द्वारा जो है कंडक्ट किया गया था, तो उसमें जो भी कैंडिडेट्स क्वालिफाइड है उन्हीं स्कोर के बेस पे मेरिट बनेगा और उस मेरिट में जो भी लोग सिलेक्ट होंगे उनको डायरेक्टली जो है पीटी पीएसटी एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। फिर आपका रिटन एग्जाम होगा और फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो यही इसका जो है रिटन एग्जाम और Syllabus यहाँ पे रहने वाला है। अब चलिए तो समझते हैं कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो फॉर्म भरने के लिए आपको आना होगा इस वेबसाइट पे। इसका मैंने आपको डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। आप क्लिक करके यहाँ पे आ जाएंगे, यहाँ पे सारी जानकारी को पढ़ेंगे और यहाँ पे आप देखेंगे तो एक आपको जो है अप्लाई ऑनलाइन का लिंक मिला, आप इस पे क्लिक करेंगे। आपको यहाँ एडवर्टाइजमेंट का भी देखने को मिल जाता है। एडवर्टाइजमेंट आप डाउनलोड करके अपने स्तर से भी पढ़ सकते हैं और यहाँ से आप जो है अप्लाई लिंक पे आ जाएंगे। अप्लाई लिंक पे आने के बाद से आप बोला गया कि CT qualified candidates will be required to register, मतलब पहले आपको जो है एक रजिस्ट्रेशन करना होगा, फिर आपके मोबाइल ईमेल पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वैलिडेट वैलिडेट करना होगा, फिर आपको जो एक पासवर्ड वगैरह क्रिएट करके आगे को प्रोसेस करना होगा। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे न्यू कैंडिडेट्स का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, एक रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स का ऑप्शन मिलेगा। जो लोग पहले से रजिस्टर्ड हैं वो यहाँ पे क्लिक करके अपना जो है डायरेक्टली लॉग इन कर सकते हैं यूजर नेम पासवर्ड के थ्रू। अगर आप पहली बार यहाँ फॉर्म भर रहे हैं तो आपको यहाँ पे न्यू कैंडिडेट्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको इस प्रकार से जो है आएगा, आप इसको डिक्लेयर करेंगे और यहाँ पे आपको प्रोसीड करना है। प्रोसीड करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ बोलेगा सीटी रजिस्ट्रेशन नंबर आपको लिखना है और लिखने बाद से आपको यहाँ पे चेक रजिस्ट्रेशन डिटेल्स पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके ईमेल और मोबाइल पे जो ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वैलिडेट करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स यहीं पे वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप इस भर्ती परीक्षा की बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं और आप जो कोई किताब की तलाश कर रहे हैं, मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूं Haryana Police Constable के लिए ये जो है आपका प्रैक्टिस सेट। इसमें आपको 25 प्रैक्टिस सेट मिलने वाला है, 30 सॉल्व पेपर भी मिलने वाला है, 2500 प्लस बहुविकल्प प्रश्न व्याख्यात्मक हल सहित मिलने वाला है। यह किताब जो है चक्षु पब्लिकेशन का होने वाला है, बहुत बढ़िया किताब है। इसमें आपको 25 प्रैक्टिस सेट जो है व्याख्यात्मक हल सहित देखने को मिलेंगे। प्रीवियस थ्री इयर्स के जो है आपको इसमें जो है सॉल्व पेपर्स भी देखने को मिलेंगे। अच्छी किताब है फ्रेंड्स, मैंने आपको जो है बाई लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। व्याख्यात्मक हल सहित इन्होंने अच्छे से दिया हुआ है ताकि आप उस बेस पे और भी कोई क्वेश्चन आए तो आप उसी बेस पे जो सॉल्व कर पाएंगे। तो किताब बहुत ही अच्छा है, मैंने आपको बाई लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया। चक्षु प्रकाशन की किताब है, आप अपने नियरेस्ट बुक स्टोर से भी ले सकते हैं या मैंने आपको AMAZON या FLIPKART का मैंने बाई लिंक दिया है, वहां से भी आप इस किताब को खरीद सकते हैं। बहुत ही अच्छी किताब है। इसमें आपको जो प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेंगे, जो कि 25 प्रैक्टिस सेट आपको इस किताब में दिया गया है व्याख्यात्मक हल सहित। अब आइए जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो चलिए हम यहाँ पे जो है सीटी रजिस्ट्रेशन नंबर लिखते हैं और यहाँ पे चेक रजिस्ट्रेशन डिटेल्स पर क्लिक करते हैं। अब अगले स्टेप में फ्रेंड्स आपका ईमेल आईडी यहाँ शो करता है, यहाँ पे मोबाइल नंबर शो करता है और यहाँ पे आपको क्या करना है, सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करते हैं, आपके मोबाइल और ईमेल पे जो है ओटीपी चला जाता है। यहाँ लिखा गया same one time password will be sent to the above mention email and mobile, मतलब दोनों पे सेम ओटीपी जाता है, दोनों में से कोई भी ओटीपी को आपको क्या करना है, वेरीफाई करना है। तो चलिए यहाँ सेंड ओटीपी पे क्लिक करते हैं। इसके बाद से फ्रेंड्स अगले स्टेप में आपको जो यहाँ ओटीपी को भरना होता है और यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी पे आपको जो है क्लिक करना होता है। ओटीपी वेरीफाई करते हैं फ्रेंड्स, आपका ओटीपी जो है वैलिडेट हो जाता है। अगले स्टेप में फ्रेंड्स आपकी जानकारी यहाँ पे खुल के आ जाता है, जैसे आपका नाम, यहाँ डेट ऑफ बर्थ, यहाँ फादर्स नेम, यहाँ मदर्स नेम, आपका यूजर आईडी भी यहाँ पे शो होता है। अब ये लॉगिन क्रेडेंशियल आपका होगा, जब भी आप लॉगिन करेंगे ना तो यही वाला जो है लॉगिन आईडी आपको हमेशा यूज करना होगा। तो आप यहाँ लॉगिन आईडी को भी नोट कर लेंगे और यहाँ देखेंगे आपको process to complete your application form का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे जो है क्लिक करेंगे। आपका जो है टेम्पोररी फर्स्ट टाइम पासवर्ड जो है आपके ईमेल और एसएमएस पे भी भेज दिया जाएगा, आप इसे जरूर भी नोट कर लेंगे। और यहाँ पे हम जो है process to complete application form पे क्लिक करेंगे। अब अगले स्टेप में फ्रेंड्स आपको यहाँ पे जो है एक नया पासवर्ड बनाना होगा। तो नया पासवर्ड आप यहाँ पे बना लेंगे और यहाँ पे करंट पासवर्ड आपके मेल पे एक ऑलरेडी पहले से भेजा गया होगा, टेम्पोररी पासवर्ड जिसको बोला गया है। तो आप उस पासवर्ड को चेंज करेंगे। जब आपने रजिस्ट्रेशन किया तो तुरंत जो है आपको एक एसएमएस मिला होगा ओटीपी के समय पे। आप यहाँ पे लिखेंगे पासवर्ड को जो प्राप्त हुआ टेम्पोररी वाला और एक नया पासवर्ड यहाँ पे और यहाँ पे बना लेंगे। पासवर्ड बोला गया आठ से कम कैरेक्टर का नहीं होना चाहिए, lower case, upper case, special character वगैरह यूज करते हुए आप क्या करेंगे, पासवर्ड को बनाएंगे। मान लीजिए आपका नाम सपोज राजू है तो R A J U at the rate one two three ऐसे करके आप जो है पासवर्ड को यहाँ पे बना लेंगे। आपका इजीली पासवर्ड जो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा ऐसे करके। आठ कैरेक्टर से कम नहीं होना चाहिए, ध्यान देना है। तो ऐसे आप क्या करेंगे, पासवर्ड जो करंट आपको प्राप्त हुआ वो लिखेंगे और नया पासवर्ड आप इन दोनों बॉक्स में लिख देंगे, उसके बाद से चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। पासवर्ड चेंज करते हैं फ्रेंड्स आपका पासवर्ड चेंज हो जाता है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स का ऑप्शन मिलता है, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसा आप इसे क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पे अपना यूजर आईडी लिखना है, जो कि आपको मैंने दिखाया कहाँ यूजर आईडी प्राप्त होता है अभी कुछ देर पहले, और जो आपने पासवर्ड नया वाला बनाया वो पासवर्ड यहाँ लिखेंगे और उसके बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स आपका यहाँ पे जो है डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। यहाँ पे अगर आपको फोटोग्राफ को अपडेट करना है तो अपडेट कर सकते हैं, हालांकि ये काम नहीं करेगा, हम आगे चल के भी अपडेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्या करना है, क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, अब यहाँ पे देखेंगे तो आपको नाइन स्टेप यहाँ पे दिखाएगा। अब ये नाइन स्टेप को आपको कंप्लीट करना है। ये सारा देखेंगे तो इनकम्प्लीट इनकम्प्लीट आपको दिखा रहा है। अब इन सबको आपको क्या करना है, कंप्लीट करना है। तो पहले हम पर्सनल डिटेल्स, फिर आपका रजिस्ट्रेशन डिटेल्स, फिर मेलिंग एड्रेस, फिर क्वालिफिकेशन, फिर एक्सपीरियंस, सोशल इकोनॉमिक्स डिटेल्स, इसके बाद से आपको जो है अपलोड फोटो सिग्नेचर और अटैच डॉक्यूमेंट्स, फिर आपको जो है कंफर्मेशन कर देना है, लास्ट में फाइनल सबमिट कर देना है। कोई भी आपको एप्लीकेशन फी नहीं लग रहा है तो आपको यहाँ पे फी भी नहीं जमा करना है। आपको क्या करना है, process to fill या एडिट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे अगले स्टेप में आपको जो है पर्सनल डिटेल्स आपका शो होगा, तो आप यहाँ पे अपने पर्सनल डिटेल्स को जो है देखेंगे और यहाँ पे आपको जो है बताना है मैरिड है कि अनमैरिड है। इसके बाद आपको सेव एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्या करना है, क्लिक करना है। अब अगले स्टेप में आपका जो है पहला स्टेप कंप्लीट हो जाता है। अब दूसरे स्टेप पे आप आ जाते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि आप हरियाणा के निवासी हैं तो यस करेंगे और आपका जो हरियाणा का निवासी का जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है आपको यहाँ पे देना होगा। और यहाँ पे अपना कैटेगरी जो है आप यहाँ से चुनाव करेंगे, जो भी आपका कैटेगरी है श्रेणी प्रमाण पत्र उसको भी आपको यहाँ पे अपलोड करना है। जनरल को छोड़ के बाकी सभी कैंडिडेट्स को अपना जो है जाति और निवास, अगर आप हरियाणा के निवासी है तो निवास प्रमाण पत्र आपको यहाँ पे जानकारी को देना होगा और उसके डॉक्यूमेंट्स को भी यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो अगर आप बीसी कैटेगरी से आते हैं तो यहाँ पे आपसे पूछेगा कि are you eligible for admission under BCA या BCB category and fall under non creamy layer. अगर आप नॉन क्रीमी लेयर में आप आते हैं तो आप यहाँ पे यस कर देंगे और अपना जो है नॉन क्रीमी लेयर की जानकारी यहाँ पे देंगे। अगर आप जो है नहीं आते हैं तो नो भी यहाँ पे आप कर सकते हैं। यहाँ पूछ रहा अगर आप एक्स सर्विस मैन है, डिपेंडेंट एक्स सर्विस मैन आप हरियाणा है तो आप यहाँ पे यस करेंगे और अपना एक्स सर्विस मैन के टाइप बताएंगे, नहीं है तो इसे अभी आप नो कर देंगे, ये सब भी डिसेबल हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे यस करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको जो है सर्टिफिकेट वगैरह यहाँ पे आपको देना होगा। इसके साथ देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है ईएसएम टाइप में आपसे आ रहा है बहुत सारे ऑप्शन, इसमें से आप जो भी कैटेगरी से आते हैं तो चूज करेंगे और इसका प्रमाण पत्र आपको जानकारी देना होगा, नहीं है तो आप इसे नो करेंगे। इसके बाद नीचे पूछ रहा है कि न तो आप आपके परिवार से किसी व्यक्ति हरियाणा सरकार या किसी अन्य राज्य सरकार या भारत सरकार के किसी विभाग, बोर्ड, निगम, कंपनी, कानून, निकाय, आयोग या प्राधिकरण में नियमित कर्मचारी होने का कोई अधिकार या अभ्यास है या अथवा नहीं है। तो यहाँ पे आपको यस नो में अपना बताना, अगर आपके फैमिली में कोई भी सरकारी गवर्नमेंट में है, कहीं राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार, तो आपको यहाँ पे यस नो में जानकारी बताना है। अब हम यहाँ पे आपको कुछ फॉर्मेट दिखाना चाहेंगे जो आपको फॉर्मेट यहाँ पे बनवा के अपलोड भी करना होता है। एनेक्सर वन देखेंगे तो बोला गया कि परफॉर्मा ये एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है। जो लोग social economics criteria marks bonus लेना चाहते हैं तो उनके लिए है। और आप क्या करेंगे, इसे बनवाएंगे, जो भी यहाँ पे जो है सिग्नेचर वगैरह दिया हुआ है हेड ऑफिस उसका जो है द्वारा बनवा के और इसको अपलोड करेंगे। एनेक्सर टू देखेंगे तो नॉन नो जॉब सर्टिफिकेट, मतलब यहाँ पे ऑलरेडी बोल रहा था ना कुछ देर पहले मैंने आपको डिस्कस किया कि आपको ये भी डिक्लेयर करना है कि आपके घर में कोई जॉब है या नहीं जॉब है, तो नो जॉब सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे बनवाना होगा, जो कि यहाँ पे आप देखेंगे आप यहाँ पे बनवा लेंगे और इसी को आपको अपलोड करना है, यहाँ पे वेरिफिकेशन करवाना है, रिपोर्ट ऑफ नम बार्डर एमसी या पटवारी या तहसीलदार, तो इसके द्वारा आप क्या करेंगे यहाँ पे जो है बनवाएंगे और आप इसमें से सबके द्वारा जो है वेरिफिकेशन भी करवा लेंगे और इसको आपको आगे चल के मांगा जा सकता है। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन ईडब्ल्यू से कोई आता है तो अपना जो है इस फॉर्मेट में अपना जो है सर्टिफिकेट को बनवा के अटैच करेगा एनेक्सर थर्ड। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है ना ये विडो सर्टिफिकेट है फॉर्मेट उसका। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ देखेंगे तो ये भी आपका जो है government of Haryana widow certificate है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप देखेंगे तो ये आपको जो है हु फादर हैज डाइड, अगर कोई इसके पिता जो है डाइड हो चुके हैं तो उसके लिए यहाँ पे सर्टिफिकेट यहाँ पे दिया गया है। तो ये आप सर्टिफिकेट फॉर्मेट आपको बनाना होगा, इससे आपको जो है कुछ बोनस मार्क्स एक्स्ट्रा मिलते हैं। इसके अलावा आप एनसीसी सी सर्टिफिकेट वगैरह होता है तो वो भी आप यहाँ पे दर्शा सकते हैं। अब ये आपको जो है एक दिया गया है यहाँ पे क्या, तो डिक्लेरेशन, हैंड रिटन डिक्लेरेशन आपको करना होगा। ये जो भी Hindi में मैटर लिखा गया है इसको आप यहाँ बॉक्स पे जहाँ खाली स्पेस है यहाँ पे आपको जो है लिख देना है और यहाँ सिग्नेचर कर देना है। फिर इस English चीजों को यहाँ पे क्या करना है, अपने हैंड रिटन में यहाँ पे जो है क्या करना है, लिख देना है और आगे चल के इसको आपको अटैच भी करना है। तो आप इसे प्रिंट आउट निकाल लेंगे पेज नंबर तेईस को, एनेक्सर आठ को, और इसको आपको जो हैंड रिटन डिक्लेरेशन कर लेना है। जो जो मैटर ऊपर लिखा है और नीचे लिख देंगे Hindi English दोनों में, और यहाँ सिग्नेचर कर लेंगे दोनों जगह। उसको आपको आगे चल के अपलोड भी करना है। तो ये सारे फॉर्मेट्स हमने आपको बताया, आप जो भी फॉर्मेट्स बनवाना चाहते हैं आप बनवा लीजिएगा, उसके अकॉर्डिंग आप जो है आगे जानकारी को अपलोड करना होगा। अब यहाँ पूछ रहा है friends, are you first second child of your father और died before age of twenty forty two years, तो आप यस में बता सकते हैं। ये पूछ रहा है क्या आप पहली या दूसरी संतान पंद्रह वर्ष की आयु प्राप्त करने से पहले आपके पिता की मृत्यु हो गई थी, तो यस में बता सकते हैं। आपके पास एनसीसी ए या बीएससी सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, नहीं है तो इसे आप नो कर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे आपको जो है ना, अगर आप यहाँ पे बताते हैं कि आपके यहाँ कोई भी मतलब सरकारी जॉब में नहीं है तो उसके अकॉर्डिंग आपको जो है नो जॉब सर्टिफिकेट, जैसे कि मैंने आपको अभी पहले बताया कि नो जॉब सर्टिफिकेट का भी आपको यहाँ पे प्रमाण पत्र अपलोड करना होगा कि आपके घर में कोई भी सर्ट, मतलब जॉब नहीं करता है सेंट्रल गवर्नमेंट में या प्राइवेट जॉब में या किसी भी तरह का, तो आप यहाँ पे उसका जो नो जॉब सर्टिफिकेट भी बनवाएंगे जो मैंने आपको फॉर्मेट दिखाया उस केस में, और यहाँ पे उसको आप यहाँ पे अपलोड करेंगे चूज करके फाइल को। अब इसको सेव करने के बाद से अगले स्टेप में आता है आपको जो है पते का विवरण देने के लिए। तो यहाँ पे आपका जो भी परमानेंट एड्रेस है अच्छे से परमानेंट एड्रेस यहाँ पे भरेंगे, जो भी आपका एड्रेस है प्रॉपर एड्रेस, जैसे यहाँ पे विलेज, पोस्ट, थाना, यहाँ सिटी लिखेंगे, यहाँ स्टेट, यहाँ डिस्ट्रिक्ट, यहाँ तहसील, यहाँ पिन कोड, और ये अल्टरनेटिव मोबाइल देना चाहते दीजिए वरना इसे छोड़ दीजिएगा, ये भी अगर देना चाहते दीजिए वरना इसे छोड़ सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ बताना है आपको अपना जो है मेलिंग एड्रेस। तो ये कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी पत्राचार का पता है, जो भी आपका प्रॉपर एड्रेस है अच्छे से आप अपना जो है एड्रेस को फिल करेंगे। अब अगले स्टेप में आता है फ्रेंड्स आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन की जानकारी भरना। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो सबसे पहले आप जो है मैट्रिक की जानकारी बताएंगे। तो मैट्रिक आप जो है Hindi भी विषय होना चाहिए या Sanskrit विषय भी पढ़ा होना चाहिए मैट्रिक स्तर पे। इसके अलावा भी बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं लेकिन Hindi और Sanskrit भी पढ़ा होना चाहिए मैट्रिक स्तर पे। तो आप ये इसको चूज करेंगे, फिर सब्जेक्ट अपना लिखेंगे, सभी सब्जेक्ट को लिख दीजिएगा मैट्रिक में जो भी सब्जेक्ट आपने पढ़ाई किया हुआ है, कौन से बोर्ड से आपने पास किया हुआ है, एग्जाम पासिंग ईयर क्या है, रोल नंबर या रजिस्टर नंबर दोनों में से कोई लिख सकते हैं, सर्टिफिकेट नंबर लिखना है, कब आपका जो सर्टिफिकेट या Result इशू हुआ है, और यहाँ पे आपको परसेंटेज या सीजीपीए वगैरह के बारे में जानकारी को बताना है। थोड़ा सा यहाँ खींच के इधर करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑब्टेंड मार्क्स बताना है और उसको पीडीएफ यहाँ पे बना के एक एमबी से कम होना चाहिए और आपको यहाँ पे अपलोड करना है जो आपका मैट्रिक का सर्टिफिकेट है। मैट्रिक का सर्टिफिकेट ऐड करने के बाद आपको जो बारहवीं के सर्टिफिकेट को यहाँ पे ऐड करना है, तो यहाँ पे आपको बारहवीं के सर्टिफिकेट को चूज करना है, सब्जेक्ट लिखना है, बोर्ड, उसी तरह से passing year, roll number, certificate number, certificate issue date और कितना में कितना नाम नंबर मिला है वो आप यहाँ पे बता देंगे। और आपको यहाँ पे जो है क्या करना है, मैट्रिक और इंटर की जानकारी को ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद यहाँ पे आपको जो है सेव एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपसे पूछ रहा है कि क्या आपके पास कोई अनुभव है, एक्सपीरियंस है, तो आप यहाँ पे यस कर देंगे, नहीं तो इसे नो करेंगे और यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब अगले स्टेप में देखेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपको जो है ना सामाजिक आर्थिक निशान के बारे में यहाँ पे जानकारी आपको आएगा। तो यहाँ पे जो भी क्राइटेरिया आप यहाँ पे फॉर्म भरते समय यस नो किए हैं उसके अकॉर्डिंग आपको जो है यहाँ स्कोर मार्क्स यहाँ पे आपको शो करेगा। अगर मान लीजिए आप एनसीसी यस किए होते तो आपको यहाँ पे स्कोर मार्क्स शो करता। अगर आप यहाँ पे ये सब भी यस किए होते, ये सब ऑप्शन आपसे पूछ रहे थे अभी कुछ देर पहले, तो आपको यहाँ पे यस करते तो यहाँ पे आपको जो यहाँ पे स्कोर मार्क्स शो करता, कुछ बोनस मार्क्स आपको मिलता। हमने सबको नो किया तो ये सब ज़ीरो ज़ीरो यहाँ पे शो हो रहा है। तो इसे आपको देख लेना है। देखने के बाद यहाँ पे आपको जो सेव एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगले स्टेप में आपको जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर को अपलोड करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि जिस तरह से सीईटी में आपने जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड किया था, उसी तरह का जो है फोटोग्राफ सेम एज फोटोग्राफ आपको यहाँ पे अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है। चार केबी से लेकर सौ केबी के बीच आपका जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर का साइज़ यहाँ पे बोला गया जेपीजी पीएनजी फॉर्मेट में चल जाएगा। तो आप फ़ोटो को चूज़ करेंगे, सिग्नेचर को यहाँ चूज़ करेंगे आप फ़ोटो को और यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब अगले स्टेप में आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड किया हुआ है सारा अटैचमेंट यहाँ पे शो होता है और यहाँ पे अब आपको जो है सेव एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपकी जो है जानकारी शो हो जाती है। आपको सेल्फ डिक्लेरेशन वाला डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे आपको अटैच करना है, जो हमने आपको बताया कि ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करना है, एनेक्सर एट वाला सेल्फ डिक्लेरेशन जिसमें आपको हैंड रिटन डिक्लेरेशन करना है, तो वो आपका यहाँ पे फोटो कॉपी अटैच करेंगे। आप अटैच करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आप फॉर्म को सबमिट कर देंगे। फॉर्म सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपका फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाता है। उसके बाद से आप जो है प्रिंट आउट निकाल के हार्ड कॉपी अपने पास जो है सुरक्षित रख लेंगे और उसके बाद से फ्रेंड्स क्या करेंगे, आप जो है प्रिंट आउट निकाल के रख लीजिएगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने बात किया कि Haryana Police Constable में कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। आशा करता हूं हमने आपको जो पूरी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है, क्योंकि यहाँ पे सीईटी का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था, तो हमने जो किसी तरह से आपको जानकारी यहाँ पे समझाया कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है। अगर आप मेरे थ्रू जो है फॉर्म भरवाना चाहते हैं Haryana Police Constable का, आप हमें मेल्स कर सकते हैं। हमारा मेल आईडी है D S dot helping at the rate Gmail dot com, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या जो है मेरे अबाउट अस वाला पेज पे भी मिल जाएगा इस चैनल का। आशा करता हूँ आपको जानकारी समझ में आएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।